नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT news. मैं हूं आपके साथ आभा। पेश है इस वक्त की खास खबर। पदमपुर पुलिस थाने के ठीक सामने घोड़ा पुली पर गुरुवार दोपहर बाइक के बैग से नकदी चोरी हो गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाली तो एक युवक बाइक से नकदी निकालते हुए दिखाई दिया। पुलिस इस युवक की तलाश कर रही है। गत दिवस बुधवार को पदमपुर के एक फाइनेंसर से 2.5 लाख रुपए और सोने की चैन अज्ञात लोगों ने लूट ली थी। निकटवर्ती 22 बीबी गांव मार्ग पर हुई घटना के बारे में अभी सुराग लगा ही नहीं था कि गुरुवार को एक और घटना हो गई। मिली जानकारी के अनुसार गांव 1 जेजे के निवासी बिकर सिंह ने वाल्मीकि चौक पर स्थित एसबीआई शाखा से 20,000 रुपए की नकदी निकलवाई। उसने 10,000 रुपए एक छोटे से बैग में डालकर बाइक के बैग में रख दिए और 10,000 रुपए उसने अपनी जेब में रख लिए। वह बाइक लेकर घोड़ा पुली पर पहुंचा और हरीश ड्राई क्लीन वाले को 5,000 रुपए दे दिए। इसके बाद वह पैदल ही ई-मित्रा सेंटर पर गया। वहां कुछ काम करवाने के बाद वह बाइक के पास आया तो बैग में रखा उसका साफा गायब था। वह वापस ई-मित्रा पर साफा देखने पहुंचा। वापस आया तो बैग में रखा छोटा बैग भी गायब था और इसी बैग में 10,000 रुपए की नकदी थी। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगाली तो उसमें एक संदिग्ध युवक दिखाई दिया। इस युवक ने 2 बार बाइक की बैग में हाथ मारा। एक बार उसने साफा निकाला और दूसरी बार रुपयों का बैग निकाला। पुलिस ने बस स्टैंड के निकट सीसीटीवी कैमरे चेक किए तो वहीं युवक श्रीगंगानगर जाने वाली बस में सवार होता दिखाई दिया। पुलिस ने बताया कि अभी इस घटना का मुकदमा दर्ज नहीं हुआ है। संदिग्ध युवक की तलाश करवाई जा रही है।
फिलहाल खास खबर में इतना ही। अपने आसपास की और भी ताज़ा तरीन खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT news और बने रहिए हमारे साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT news को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।